नमस्कार, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं बियॉन्ड बॉर्डर्स। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में रहने वाले हिंदुओं की, जो एक जलालत की ज़िंदगी जी रहे हैं। वहाँ के हिंदुओं को इतना भी अधिकार नहीं है कि वो सम्मान के साथ अपना जीवन जी सके। हर पल वो डर के माहौल में जी रहे हैं। उनकी बेबसी का आलम यह है कि उनकी आंखों के सामने उनकी बेटियों को अगवा कर लिया जाता है, उनका जबरन धर्म परिवर्तन करके मुस्लिम बना दिया जाता है और फिर अगवा करने वाले से ही उनकी शादी करवा दी जाती है। बेबस माँ बाप जब कानून से इंसाफ मांगते हैं तो उनकी वहाँ सुनने वाला कोई नहीं होता। आए दिन आपको पाकिस्तान से ऐसी खबरें देखने सुनने को मिल जाएंगी। अगर आप हिंदू हैं तो ये सोचकर आपकी रूह कांप जाएगी कि अगर आपका जन्म पाकिस्तान में हुआ होता तो आपकी क्या स्थिति होती। अगर आप हिंदू हैं और हिंदुस्तान में हैं तो अपने आप को भाग्यशाली समझिए, क्योंकि अगर पाकिस्तान में पैदा होते तो फिर हर पल डर और अपमान के साए में आपको जीना होता, कोई ऑप्शन नहीं था। पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर दानिश कनेरिया भी हिंदू हैं और अगर आप उनके Twitter अकाउंट को देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस बेबसी के साथ वो अपने कौम के साथ हो रहे अमानवीय व्यवहार को चुपचाप देखने को मजबूर हैं। कुछ उदाहरण देखिए। ये एक अंधी नाबालिग हिंदू लड़की है जिसका नाम अनीता मेघवार है। इसे सिंध के रहने वाले एक वहशी अफजल अली ने पहले अगवा किया, फिर जबरन मुसलमान बनाकर उससे शादी कर लिया। बेबस दानिश कनेरिया ने लिखा, उनकी बेबसी देखिए, उन्होंने एक अंधी नाबालिग लड़की को भी नहीं बख्शा। ये दानिश कनेरिया के शब्द हैं। सिंध की ही एक और नाबालिग हिंदू लड़की चांदनी शर्मा को शाहबाज अली सामो नाम के वहशी दरिंदे ने पहले अगवा किया, फिर जबरन मुस्लिम बनाया और फिर उससे शादी कर ली। मायूस और बेबस दानिश कनेरिया ने लिखा, एक बार फिर से लिखा, हर रोज निर्दोष हिंदू लड़कियों का यौन शोषण हो रहा है, ज़्यादातर मामलों में नाबालिगों को ही निशाना बनाया जा रहा है। ये मेरे नहीं, दानिश कनेरिया के शब्द हैं। ऐसे बहुत सारे पोस्ट आपको दानिश के वॉल पर दिख जाएंगे। ऐसा नहीं है कि ऐसी खबरें आपको सिर्फ दानिश कनेरिया के ही Twitter वॉल पर मिलेंगे। दानिश कनेरिया के पोस्ट की चर्चा मैंने इसलिए की क्योंकि वो पाकिस्तान के चंद जाने माने हिंदुओं में से हैं और उनकी बेबसी और लाचारगी आपको झकझोर कर रख देगी। इस तरह की खबरें आपको दुनिया भर के अखबारों और वेबसाइट्स पर मिल जाएंगी, चाहे वह बीबीसी हो, अल जजीरा हो या भारतीय अखबार हो। यहाँ तक कि आपको पाकिस्तानी अखबारों में भी ऐसी खबरें अक्सर दिख जाएंगी। आइए देखते हैं ऐसे खबरों पर एक नज़र डाल के हम देखते हैं कि क्या कुछ छप रहा है ऐसी जगहों पे।
वैसे देखा जाए तो पाकिस्तान में कमोबेश ये स्थिति सारे नॉन मुस्लिम माइनॉरिटीज की है। जैसा व्यवहार हिंदुओं के साथ हो रहा है वैसा ही ईसाइयों के साथ भी हो रहा है, लेकिन चारों तरफ चुप्पी है, दुनिया खामोश है। इन बदनसीब नॉन मुस्लिम माइनॉरिटीज की व्यथा को सुनने वाला और उनकी आवाज़ उठाने वाला आज कोई नहीं है। कभी-कभी आपको यूएनओ की कोई स्टेटमेंट दिख जाएगी, लेकिन वो भी खाना पूर्ति ही है। 16 जनवरी 2023 को वॉइस ऑफ अमेरिका ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की जिसमें UN high commissioner for human rights की एक स्टेटमेंट को पब्लिश किया गया। देखिए उस स्टेटमेंट में क्या कहा गया है और मैं कोट करता हूं। We are deeply troubled to hear that girls as young as 13 are being kidnapped from their families, trafficked to locations far from their homes, made to marry men sometimes twice their age, and coerced to convert to Islam, all in violation of international human rights law, the statement said. ये यूएन की स्टेटमेंट है जो वॉइस ऑफ अमेरिका में पब्लिश हुआ था। स्टेटमेंट इशू कर दिया, काम खत्म हो गया। बाकी जिसे भुगतना है वो भुगत रहे हैं, अपनी किस्मत को रो रहे हैं। क्या पाकिस्तान पर कोई दबाव डाला गया? नहीं। क्या मानवीय अधिकारों की बात करने वाले अमेरिका ने पाकिस्तान पर इसके खिलाफ कोई सैंक्शन लगाया? नहीं। सवाल ही पैदा नहीं होता, कोई मतलब नहीं है उनको। अब सवाल यह है कि पाकिस्तान में माइनॉरिटीज और खासकर हिंदुओं के ऊपर हो रहे इस जुल्म के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई क्यों नहीं होती? क्यों नहीं होती? विक्टिम्स को कानून और कोर्ट से न्याय क्यों नहीं मिलता? इसकी वजह है और बड़ी साफ वजह है। पाकिस्तान दुनिया का वो मुल्क है जिसने अपने नागरिकों के लिए अलग-अलग ग्रेड बना रखा है। वहां मुसलमान पहले दर्जे के नागरिक हैं और बाकी सब दूसरे दर्जे के नागरिक हैं। पाकिस्तान का संविधान ये कहता है कि उस देश का प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति सिर्फ और सिर्फ मुसलमान ही होगा, कोई नॉन मुस्लिम नहीं हो सकता। हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, वो प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति नहीं बन सकता। मतलब पाकिस्तान का संविधान अपने ही नागरिकों के साथ भेदभाव करता है। पाकिस्तान के संविधान का आर्टिकल 41 क्लॉज 2 ये कहता है कि राष्ट्रपति वही होगा जो मुस्लिम होगा। मैं यहां आर्टिकल 41 क्लॉज 2 को कोट करता हूं। A person shall not be qualified for election as president unless he is a Muslim of not less than 45 years of age and is qualified to be elected as a member of the National Assembly. इसी तरह से आर्टिकल 91 क्लॉज 3 ये कहता है कि सिर्फ मुस्लिम ही प्रधानमंत्री होगा। मैं उसे भी कोट करता हूं। After the election of the speaker and the deputy speaker, the National Assembly shall, to the exclusion of any other business, proceed to elect without debate one of its Muslim members to be the Prime Minister.
ठीक है, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री दोनों मुस्लिम ही होंगे और कोई नहीं हो सकता। अब आप सोच रहे होंगे कि मुस्लिम प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति होने का हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार से क्या संबंध है? संबंध है और गहरा संबंध है। जब आपका संविधान ही यह कह रहा है कि सारे गैर मुस्लिम दूसरे दर्जे के नागरिक हैं, तो फिर उनको लागू करने वाली पुलिस और दूसरी एजेंसियां भी गैर मुस्लिमों को बराबरी का हक नहीं देंगी, उनको समान नजर से नहीं देखेगी। आम पाकिस्तानी मुसलमानों के मन में भी गैर मुस्लिमों के लिए बराबरी का भाव नहीं होगा और यही सबसे बड़ी वजह है। उनको ऐसा लगेगा कि गैर मुस्लिमों पर आप कोई भी जुल्म कर लो, आपको सजा नहीं मिलेगी क्योंकि वो दूसरे दर्जे के नागरिक हैं। पाकिस्तान में अगर किसी मुस्लिम को किसी गैर मुस्लिम से कोई स्कोर सेटल करना है तो सीधा उपाय है, वो ये कह देगा कि उसने इस्लाम की निंदा की है, प्रॉफिट का अपमान किया है, बस हो गया काम। भीड़ उससे निबट लेगी, पीट पीट कर मार देगी और कानून कुछ नहीं करेगा, क्योंकि गैर मुस्लिम को बराबरी का दर्जा ही नहीं है। आपको याद होगा किस तरह से श्रीलंका के एक फैक्ट्री मैनेजर को भीड़ ने ब्लास्फेमी के नाम पर पाकिस्तानी पंजाब के सियालकोट में जिंदा जला दिया था। अल जजीरा में छपी रिपोर्ट के मुताबिक कुछ लोगों ने तो उस श्रीलंकाई मैनेजर के जलते हुए शरीर के साथ सेल्फी भी खिंचाई। वो कितने आह्लादित थे, कितने खुश थे। धर्मांधता और गैर मुस्लिमों से नफरत की कोई सीमा नहीं है इन पाकिस्तानियों में। आश्चर्य की बात यह है कि यही पाकिस्तान जिसने अपने यहां की माइनॉरिटीज को दोयम दर्जे की नागरिकता दे रखा है, भारत को सेकुलरिज्म पर लेक्चर देने से बाज नहीं आता। भाई भारत में तो सारे नागरिक समान हैं, संविधान कोई भेदभाव नहीं करता, लेकिन पाकिस्तान अपने गिरेबान में झांके बगैर भारत को कहता है कि अपने माइनॉरिटीज का ख्याल रखो। अच्छा, इस पर सिर्फ हंसा ही जा सकता है। लेकिन अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान के हिंदुओं के साथ हो रहे अत्याचार के खिलाफ वैश्विक स्तर पर आवाज उठाई जाए और ये काम भारत को ही करना होगा। दुनिया के किसी भी दूसरे देश को, चाहे वो यूएस हो, यूके हो, चाइना हो, फ्रांस हो, इटली हो, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्हें इन बेबस हिंदुओं की कोई परवाह नहीं है। यूनाइटेड नेशंस की जहां तक बात है, उनकी कोई असली ताकत तो है नहीं। आप देख लीजिए इजराइल हमास का युद्ध हो रहा है, वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए उनसे कोई उम्मीद करना ही बेकार है। इनिशिएटिव तो भारत को ही लेना होगा। क्यों? क्योंकि भारतीय हिंदुओं का उनसे ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संबंध है, खून का रिश्ता है, हम ये भूल नहीं सकते। जैसे पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस बार-बार भारत के मुसलमानों की बात उठाता रहता है, वैसे ही भारत के विदेश विभाग को भी पाकिस्तान में हिंदुओं के साथ हो रहे जुल्म को जोर शोर से उठाना होगा।
अगर पाकिस्तानी हिंदुओं को न्याय दिलाने के लिए कोई आवाज़ उठा सकता है तो वो भारत सरकार ही है। और अगर फिर भी हम लोग चुप रहे तो फिर राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर के शब्दों में यही कह सकते हैं कि समर शेष है नहीं पाप का भागी केवल व्याघ्र, जो तटस्थ हैं समय लिखेगा उनका भी अपराध। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।